हेलो स्टूडेंट्स, आपके मेरे नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास नाइन ICSE का computer application का जो chapter 1 है, introduction to object oriented programming, उसका एक पार्ट टू है जिसका नाम है Introduction to java. ठीक है, इस पे मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखा है, आप उसको जाके देख सकते हैं। आ, वो थ्योरेटिकल वीडियो था जिसके लास्ट में मैंने programming करके दिखाया था। बहुत से बच्चे बोल रहे हैं कि सर programming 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 कराइए, तो मैंने क्या सोचा कि थ्योरेटिकल video मैं अलग से बनाऊंगा और programming video मैं अलग से बनाऊंगा। थ्योरेटिकल अलग होगा और programming अलग होगा, दोनों सेपरेट रहेंगे, तो आप लोगों को खोजने में आसानी होगी। और तो आप मेरा वो वाला वीडियो जाके देख सकते हैं, Introduction to java का वीडियो मैंने ऑलरेडी डाल के रखा है, आप उसको पहले देख लीजिए, वो थ्योरेटिकल video की तरह उसको देखिए। और फिर लास्ट में मैंने programming बताया है उस वीडियो में, लेकिन आपको वो देखने की ज़रूरत नहीं, आप सिर्फ थ्योरेटिकल जितना मैंने थ्योरी समझाया है उसमें वो देखिए और फिर सीधे इस वीडियो पे आप जंप कीजिए। ठीक है, और यहाँ पे मैं अच्छे से programming को पूरा एक्सप्लेन करके बताऊँगा। आ, बहुत सारे बच्चे कंप्लेन कर रहे थे कि जो आपने प्रीवियस programming कराई है उसमें आपका जो है साउंड ऑडियो क्वालिटी सही नहीं है, आ, तो ये सब था सीन उसमें। तो मैंने क्या किया, अलग से मैंने सोचा कि सारे चैप्टर्स का मैं आ, programming video जो है अलग से बनाऊंगा प्रैक्टिकल का, ठीक है, और थ्योरी अलग रहेगा। तो मैंने चैप्टर फोर तक पढ़ा दिया है और चैप्टर फोर तक मैंने पढ़ा दिया है, तो, तो चारों चैप्टर का जो है मैं अलग-अलग वीडियो निकालूंगा, सेपरेट video programming का, ना कि थ्योरी का, क्योंकि थ्योरेटिकल तो ऑलरेडी अपलोडेड है। तो मैं programming का अलग से वीडियो हर एक चैप्टर का बनाऊंगा। ठीक है, तो अभी मैं चैप्टर टू का बना रहा हूँ, फिर नेक्स्ट मैं चैप्टर थ्री के लिए बनाऊंगा। तो आप चैप्टर थ्री का जाके थ्योरेटिकल video देख लेना, फिर यहाँ आके आप programming का वीडियो जो है प्रैक्टिकल वो देख लेना यहाँ पर आकर। ठीक है, तो आपको भी ईजी हो जाएगा ये करने में। तो, तो हमारा जो पहला चैप्टर है उसका नाम है introduction to object oriented programming. आपको नहीं पता ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming क्या है तो मेरे PLAYLIST में जाइए, आप Genius Classes की PLAYLIST में जाइए, आपको वहाँ पे कंप्यूटर का PLAYLIST मिल जाएगा chapter 1 का ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming का। आप वहाँ जाइए, जाकर उस वीडियो को देखिए और फिर दूसरा वीडियो जो है Introduction to java उससे भी देखिए, फिर यहाँ पर आइएगा Introduction to java का जो प्रैक्टिकल है आप programming का वो यहाँ पर देखने। ठीक है, तो आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आएगा। तो अगर आपने देख लिया है वो वीडियो ऑलरेडी और आप जानते हैं उसके बारे में, Introduction to java का आपने थ्योरी देख लिया, तो चलिए अब यहाँ पे हम लोग शुरू करते हैं programming introduction to Java का, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने Introduction to java के दो programming क्वेश्चन है, क्वेश्चंस है दो यहाँ पे programming के, वो हम लोगों ने यहाँ पे आ, ले लिया है। क्वेश्चन नंबर वन है, क्वेश्चन नंबर टू है, दो क्वेश्चंस है और दोनों Introduction to java से रिलेटेड है, ठीक है। और ये दोनों क्वेश्चन आज हम लोग बना कर देखेंगे, programming करेंगे इसके ऊपर और बना कर देखेंगे कि कैसे बनता है और कैसे bluej में programming हम लोग करते हैं। जो बच्चे अभी क्लास नाइन में आए होंगे, क्लास एट पास कर कर, उनके लिए ये बिल्कुल नया होगा अभी, वो एक्सपीरियंस करेंगे वो अभी bluej को कैसे programming करते हैं, उनकी बेसिक्स को वो समझेंगे अभी। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है जो अभी क्लास नाइन में जो नए बच्चे आए हुए हैं, ठीक है। और जो बच्चे आ, इतना जानते हैं, मतलब बेसिक पहले भी उन्होंने bluej चलाया हुआ है, तो वो उनको ये सब समझ में आएगा। लेकिन आप भी इस वीडियो को देखिए, इसमें मैं सब कुछ एक्सप्लेन करूँगा बिल्कुल बेसिक से, ठीक है। अगर आपको नहीं समझ में आता तो भी समझ में आएगा, इसमें कोई भी ऐसा रॉकेट साइंस नहीं है, आपको बिल्कुल सब कुछ समझ में आएगा, बिल्कुल ईजी है। तो चलिए ये दो क्वेश्चंस हैं हमारे यहाँ पे और दोनों क्वेश्चंस जो है हम लोग उसको सॉल्व करेंगे। तो सॉल्व करने से पहले हमें क्या चाहिए, bluej, bluej जिसमें हम लोग अपना ये programming जो है एग्जीक्यूट करेंगे, है ना। तो bluej जिनके पास नहीं है वो क्या करेंगे, तो उनको तो डाउनलोड करना पड़ेगा। तो आप गूगल क्रोम में जाइए, इस वेबसाइट को डालिए W W W dot blue J dot O R G, ठीक है। इस वेबसाइट को विज़िट कीजिए और उस वेबसाइट उस और उस वेबसाइट पे आपको ये मिल जाएगा यहाँ पे डाउनलोड्स के लिए, ठीक ना। तो इसमें आप जैसे जाए जाओगे तो आपको यहाँ पे से अभी सबसे लेटेस्ट वर्जन आपका निकला है फाइव पॉइंट ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो, ठीक है। कब रिलीज़ हुआ ये, अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस में, ठीक है, यानी इसी साल का है, बिल्कुल नया है। और आप यहाँ पे देख सकते हो इसके बारे में सब लिखा है, यहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे देखिए डाउनलोड्स लिखा है। 464 बीट के जो विंडोज़ सेवन है और न्यूअर वर्जन जो है वो इसे डाउनलोड कर सकते हैं वो बंदे। एम एस आई इंस्टॉलर है यहाँ पे, यहाँ पे स्टैंड अलोन का यहाँ पे जिप फाइल है, यहाँ से एक्सट्रैक्ट करके आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हो। जो मैक यूज़ करते हैं, जिनका मैक ओ एस है, वहाँ से ये मैक का एप्लीकेशन यहाँ से वो इंस्टॉल कर सकते हैं। इस तरह अलग अलग वैरायटी दी हुई है। मेजोरिटी ऑफ पीपल, ज़्यादातर लोग जो है वो तो विंडोज़ ही यूज़ करते हैं, तो आप लोग इन दोनों इन दोनों में से कोई एक इंस्टॉल कर लेना। अगर आप में ये वर्जन सपोर्ट नहीं करता है तो नीचे वर्जन पुराने दिए दिए हुए हैं। ये 2019 का वर्जन है, चार अक्टूबर को रिलीज़ हुआ था, ये 30 अप्रैल का है 2019। ऐसे कर करके ओल्डर वर्जन भी जितने भी है 2015-14 के भी वर्जन यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। अगर आपका पीसी बहुत पुराना है या फिर आप बहुत पुराना ऑपरेटिंग सिस्टम चलाते हैं तो भी आप यहाँ से अपना पसंदीदा जो आपको वर्जन यहाँ से डाउनलोड करना है वो करके आप bluej में programming कर सकते हैं, सीख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप डाउनलोड कर लेना, आप जैसे क्लिक करोगे डाउनलोड हो जाएगा और इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल कर लेने के बाद आपके सिस्टम में bluej जो है इंस्टॉल हो जाएगा।
तो यहाँ से मेरे सिस्टम में ऑलरेडी bluej इंस्टॉल है, तो मैं यहाँ से ओपन कर लूँगा। मेरा देखिए यहाँ पे bluej ऑलरेडी इंस्टॉल है पीसी में, तो मैं यहाँ से इसे ओपन करूँगा और ये मेरा bluej जो है ओपन हो रहा है। ये मेरा bluej खुलकर आ गया। तो सबसे पहला काम हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहला हम लोग करेंगे, जो भी क्लास नाइन में जो नए बच्चे आए हैं वो ध्यान से देखना। हम लोग सबसे पहले प्रोजेक्ट में जाएंगे। हम लोग क्या करेंगे, न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे। कोई भी प्रोजेक्ट हम लोग आ, करने से पहले, बनाने से पहले हम लोग उसका कोई नाम देते हैं। यहाँ पे हम लोग नाम दे देंगे स्टूडेंट, क्योंकि क्वेश्चन हमारा वैसा ही है, क्लास देना है, नेम है, क्लास, रोल नंबर, ये सब देना है, तो स्टूडेंट से रिलेटेड यहाँ पे कुछ डेटा है, तो हम लोग प्रोजेक्ट का नाम स्टूडेंट रखेंगे। ठीक है, ओके यहाँ पे कर देंगे। तो हमारा जो ये प्रोजेक्ट है आप यहाँ देख सकते हैं bluej स्टूडेंट यहाँ पे लिखा है, यानी हमारा ये प्रोजेक्ट जो है बन चुका है। अब हम लोग क्या करेंगे, नए क्लास को क्रिएट करेंगे। यहाँ पे क्लास नेम हमें यहाँ पे देना है। क्लास नेम क्या देंगे हम लोग, यहाँ पे स्टूडेंट ही दे देते हैं। ठीक है, ओके कर देंगे और ये हमारा यहाँ पे क्लास क्रिएट हो चुका है। अब हम लोग यहाँ पे ओपन एडिटर पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा जो है इसका जो एडिटर है जहाँ हम लोग programming करेंगे वो खुलकर आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आ, कुछ लिखा हुआ है यहाँ पे बहुत सारा, जहाँ पे, और इन सब पे आपको ध्यान नहीं देना है, आपको कंट्रोल ए प्रेस करना है, जिससे आपका पूरा ये, इससे आपका ये सब कुछ सेलेक्ट हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पे डिलीट को क्लिक करना है। डिलीट पे आप जैसे प्रेस करोगे सब कुछ डिलीट हो जाएगा। ठीक है, अब हम लोग यहाँ पे programming अपना स्टार्ट करेंगे फटाफट। ठीक है, तो उससे पहले क्वेश्चंस देख लेते हैं, क्या क्वेश्चंस थे Introduction to java के, क्या क्वेश्चंस हैं। और ये क्वेश्चंस कहीं बाहर से नहीं है, ये क्वेश्चन आपके बुक में ही है। आ, आप अपने स्कूल बुक को ओपन करना, आपको इसमें ये programming जो है Introduction to java का मिल जाएगा। ठीक है, तो मैं programming कहीं बाहर से नहीं करा रहा हूँ, आपके जो बुक में दिया हुआ है मैं उसी को यहाँ पे सॉल्व करूँगा, हम लोग सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर वन है, फिर क्वेश्चन नंबर टू है। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं क्या है हमारा। तो लिखा है design a program in Java to display the following information on the output screen. ठीक है, यहाँ पे डिस्प्ले करना है आउटपुट स्क्रीन पे कुछ इन्फॉर्मेशन को। इन्फॉर्मेशन नीचे दिया हुआ है क्या क्या है, गिवन इन्फॉर्मेशन है आपका। यहाँ पे नेम है, क्लास है, रोल नंबर है, सब्जेक्ट है, स्कूल है। ठीक ना, ये पांच चीज़ें हैं यहाँ पे, और इन पांचों को हमें क्या करना है, डिस्प्ले करना है आउटपुट स्क्रीन पे। ठीक है, कैसे करेंगे, इसके लिए हमें programming करनी पड़ेगी जावा में। ठीक है, जैसा कि यहाँ पे लिखा है डिज़ाइन ए programming जावा, यानी जावा में हमें इसे प्रोग्राम करना है। ठीक है, उसके लिए हम लोग bluej ओपन करेंगे, क्योंकि bluej में ही हमें करना है programming. तो जैसा कि क्वेश्चन में दिया था हमें प्रिंट करना है, तो प्रिंट के लिए हम लोग programming यहाँ पे करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहला काम हम लोग जब क्लास यहाँ पे क्रिएट हमने किया, यहाँ पे bluej में ये ओपन हो गया, तो सबसे पहला काम जो हमें करना, हम लोग यहाँ पे क्लास क्रिएट करते हैं। ठीक है, क्लास का नेम है यहाँ पे दे दिया जाता है स्टूडेंट।
ठीक है, यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस हम लोग दे देंगे। हमने क्लास क्रिएट कर दिया स्टूडेंट के नाम से, ठीक है। और ये बिल्कुल कंपलसरी चीज़ है, जब भी आप programming करोगे आपको क्लास क्रिएट करना पड़ेगा और उसके अंदर आपकी जितनी भी आपको जो भी programming करना है आप उसके अंदर करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्लास स्टूडेंट आपने क्रिएट कर दिया। अब हम लोग क्या लिखेंगे, अब हम लोग लिखेंगे पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, ठीक है, ये हम लोग लिखेंगे। फिर यहाँ पे हम लोग स्मॉल ब्रैकेट देंगे, उसके अंदर हम लोग क्या लिखेंगे, string A R G S square bracket देंगे, फिर कर्ली ब्रेसेस हम लोग यहाँ पर देंगे। सॉरी, पहले यहाँ पे हम लोग ब्रैकेट क्लोज करेंगे, फिर कर्ली ब्रेसेस यहाँ पर देंगे, ठीक है। कर्ली ब्रेसेस देने के बाद अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जैसा कि क्वेश्चन में दिया था, यहाँ पर हमने लिख कर रखा है कि हमें डिस्प्ले करना है, प्रिंट करना है आउटपुट स्क्रीन में इन सब चीज़ों को, name, class, roll number, subject और स्कूल को, इन पांच चीज़ों को प्रिंट करना है। तो हमें यहाँ पे क्या प्रिंट का लिखना पड़ेगा, तो प्रिंट के लिए हम लोग यहाँ क्या लिखेंगे, system.out.println, ठीक है। ये लिखने के बाद हम लोग यहाँ पे स्मॉल ब्रैकेट देंगे, डबल कोट का यहाँ पे हम लोग देंगे साइन, ठीक है, डबल कोट को यहाँ लिखेंगे और इसके अंदर हमें जो प्रिंट करना है वो हमें लिखना पड़ेगा। तो हम लोग यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे क्या दिया, नेम प्रिंट करना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे नेम लिखेंगे, ठीक है। आप अपना यहाँ पे अपना नेम दे देना, मैं programming अभी यहाँ कर रहा हूँ तो मैं अपना नाम दूंगा यहाँ पे अभिषेक, ठीक है। और फिर हम लोग इसको डबल कोट दे के इसको क्लोज कर देंगे और फिर ब्रैकेट को यहाँ क्लोज करेंगे। तो ये देखिए हमारा यहाँ ग्रीन हो गया, यानी सब कुछ सही है। और फिर हम लोग यहाँ पे सेमी कॉलन देंगे जो हमारा प्रोग्राम को टर्मिनेट करता है, ठीक है। ये मैंने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। अब आपको तो इसमें से कुछ भी समझ नहीं आ रहा हो क्योंकि मैंने अभी तक कुछ एक्सप्लेन ही नहीं किया, ठीक है। ये क्लास क्या हो गया, क्लास स्टूडेंट क्या है, ये पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन किस पक्षी का नाम है, कौन सा पक्षी है, कौन चिड़िया है, हाँ स्ट्रिंग ए आर जी एस क्या है, कौन सा एलियन भाषा है, ये ये सब मैंने यहाँ पे लिख दिया। आपको अभी कुछ समझ नहीं आ रहा होगा, ठीक है। जो अभी नए बच्चे होंगे, जो फर्स्ट टाइम अभी bluej में programming करेंगे, उनको तो अभी कुछ समझ नहीं आ रहा होगा कि ये क्या है। तो चलिए हम लोग एक एक करके देखेंगे, हर एक चीज़ को देखेंगे कि इनका क्या-क्या मतलब है, क्या होता है इन सब का मतलब, ठीक है। तो फटाफट हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा है क्लास।
और क्लास के बगल में मैंने लिखा है स्टूडेंट। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, मैंने क्लास क्रिएट किया है यहाँ पे स्टूडेंट के नाम से, ठीक है। और उसी क्लास के अंदर हम लोग सारा programming जो है करेंगे, ठीक है। क्लास है, क्लास का नाम क्या है, स्टूडेंट, और स्टूडेंट के अंदर हम लोग जितनी भी programming है वो करेंगे। तो पूरा जो programming का जो है क्लास है उसका नाम रहेगा स्टूडेंट। क्लास क्या हमारा कीवर्ड होता है, ठीक है, और हम लोग उसको क्रिएट करते हैं programming करने से पहले, कंपलसरी चीज़ है, करना पड़ता है, ठीक है। और कोई भी रॉकेट साइंस इसमें नहीं है, हम लोग सबको समझेंगे एक एक करके। फिर यहाँ पे लिखा है पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, और फिर यहाँ कुछ ब्रैकेट में है स्ट्रिंग ए आर जी एस, और फिर स्क्वायर ब्रैकेट है, और फिर कर्ली ब्रेसेस यहाँ पे लास्ट में हमने यहाँ देखे रखा है। ये क्या है भाई? तो अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे ये पब्लिक क्या होता है, ठीक है। तो पब्लिक हमारा होता है एक्सेस मॉडिफायर, ठीक है। पब्लिक को हम लोग बोलते हैं एक्सेस मॉडिफायर, ठीक है। चार तरह के एक्सेस मॉडिफायर होते हैं। एक होता है आपका पब्लिक जो हमने अभी यहाँ पे लिखा है, फिर होता है प्राइवेट होता है दूसरा, तीसरा होता है प्रोटेक्टेड, ठीक है, और चौथा होता है हमारा डिफ़ॉल्ट। चार तरह के हमारे एक्सेस मॉडिफायर होते हैं, ठीक है, इसे याद रखना। और पब्लिक का क्या काम है यहाँ पे, हमने पब्लिक क्यों लिखा है? तो पब्लिक जो हमारा है, और ये हमारा ये मेन मेथड है, ठीक है। हमने जो मेन लिखा है ये हमारा मेन मेथड है। तो होता क्या, हमने मेन मेथड को क्या किया है यहाँ पर, पब्लिक किया है। इसका मतलब क्या, पब्लिक मतलब इससे कोई भी एक्सेस कर सकता है, ये पब्लिक है, ठीक है। पब्लिक जैसे हम लोग कहते हैं ना पब्लिक प्लेस, पब्लिक प्लेस पे पब्लिक जाती कोई भी जा सकता है क्योंकि वो पब्लिक के लिए बनाया गया है। तो इसी तरह ये हमारा पब्लिक है, तो ये हमारा जो मेन मेथड है, ये जो हमारा मेन मेथड है ये पब्लिक है, यानी इसे कोई भी एक्सेस कर सकता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे देखते हैं, हम जब जावा इंस्टॉल करते हैं तो वो हमारा सी ड्राइव में इंस्टॉल हो जाता है, है ना। और मान लीजिए हमारा programming किसी दूसरे ड्राइव में है, तो क्या ये एक्सेस हो जाएगा? बिल्कुल आराम से होगा। क्यों? क्योंकि ये पब्लिक है, ठीक है। दूसरे ड्राइव में भी है तो भी ये एक्सेस हो जाएगा क्योंकि ये पब्लिक है। पब्लिक मतलब कहीं से भी कोई भी एक्सेस आराम से कर सकता है, इसलिए हमने यहाँ पे पब्लिक दे के रखा है, ठीक है। अगर यहाँ पे आप प्राइवेट भी दे सकते हैं, प्रोटेक्टेड भी दे सकते हैं, लेकिन वो आप दोगे ऐसे प्रोटेक्टेड, जैसे आप प्रोटेक्टेड दोगे तो कुछ दूसरा ही केस हो जाएगा, ठीक है। जब हम लोग आगे आगे फ्यूचर में programming करेंगे तो हम लोग समझेंगे प्रोटेक्टेड क्या होता है, प्राइवेट क्या होता है, इनका क्या यूज़ होता है इसमें, ठीक है। अभी हम लोग पब्लिक देखें तो पब्लिक आप समझ गए क्या होता है, ठीक है। अब फटाफट देखते हैं स्टैटिक क्या होता है, ठीक है। स्टैटिक मतलब हो गया आपके क्लास में कोई ऑब्जेक्ट जो है वो नहीं है, ठीक है। आपके क्लास में कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं है और आपका जो मेन मेथड है यहाँ पे, और आपका जो यहाँ मेन मेथड है उसको स्टैटिक होना पड़ेगा, ठीक है। हमारा मेन मेथड जो है वो स्टैटिक है। इससे होता क्या है स्टैटिक लिख देने से? स्टैटिक लिखने से ये होता है कि हमारा जो जेवीएम है वो लोड कर पाएगा क्लास को मेमोरी के अंदर, ठीक है। वो क्लास को मेमोरी के अंदर डाल देगा और फिर उसको क्या करेगा, मेन मेथड जो है उसे कॉल कर पाएगा। स्टैटिक का देते हैं यहाँ पे, स्टैटिक लिखते हैं। स्टैटिक मतलब हमारे क्लास में कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, ठीक है। और हमारा जो क्लास है उसको क्या करता है, ये लोड कर देता है मेमोरी के अंदर, ठीक है। ये हमारा काम होता है स्टैटिक का। फिर हमारा यहाँ पे आता है वॉइड। वॉइड मतलब क्या होता है? वॉइड मतलब होता है नथिंग। वॉइड मतलब नथिंग, कुछ भी नहीं, कुछ है ही नहीं, ठीक है, एकदम खोखला वॉइड, ठीक है। हम लोग उसको कहते हैं वॉइड। तो इसमें होता क्या है वॉइड में, तो आपका जो मेन मेथड होता है, जो आपका जावा का जो मेन मेथड होता है, जो मेन मेथड होता है उसका जो रिटर्न टाइप है वो उसका वॉइड होगा। वॉइड मतलब नथिंग। इसका जो रिटर्न आएगा वो कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। हमारा जब प्रोग्राम एग्जीक्यूट कर जाएगा तो उसके बाद उसका जो रिटर्न है वो नथिंग आएगा, ठीक है, रिटर्न कुछ भी नहीं आएगा, इसलिए हम लोग इसको कहते हैं वॉइड। इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जाता है कि वॉइड का, वॉइड क्या ज़ीरो होता है, वॉइड क्या नल होता है, ये पूछा जाता है, ठीक ना। अगर आप बोलोगे कि ज़ीरो होता है तो भी गलत है, अगर आप बोलें बोलोगे कि वॉइड नल होता है। अब आप बोलोगे कि वॉइड तो कुछ होता ही नहीं है, नथिंग है, तो उसको ज़ीरो क्यों नहीं दे सकते? नहीं दे सकते, ऐसा नहीं होता है। आपका जो वॉइड है उसका कोई वैल्यू ही नहीं है, आप उसको ज़ीरो भी नहीं बोल सकते, आप उसको नल भी नहीं बोल सकते। वॉइड मतलब एकदम खोखला, कुछ है ही नहीं, उसका कोई एग्जिस्टेंस नहीं है, ठीक है। तो ये होता है हमारा वॉइड, ठीक है। और इसका क्या होता है काम हमारा, तो आपका जो जावा का मेन मेथड होता है वो रिटर्न में कुछ भी नहीं देगा, ठीक है। वो हमारा रिटर्न होकर कुछ भी नहीं आएगा, तो वो नथिंग रहेगा, ठीक है। और फिर हमारा जो ये मेन है वो मेन क्या है, ये मेन हमारा मेन मेथड है, ठीक है। हमारा पब्लिक जो है, आ, हमारा जो मेन मेथड है वो पब्लिक है, हमारा मेन मेथड स्टैटिक है, हमारा मेन मेथड जो है वॉइड है, ठीक है। और ये हमारा मेन मेथड है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, तो ये हमने यहाँ पे स्मॉल ब्रैकेट का यूज़ किया है और स्ट्रिंग ए आर जी एस लिखा है। स्ट्रिंग को हम लोग ऐसे करके ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं स्मॉल। तो स्ट्रिंग हमारा क्या है, स्ट्रिंग हमारा है pre defined class, okay. String हमारा प्री डिफाइंड क्लास है। और एक चीज़ दिमाग में रख लेना और हमेशा आ, इसको याद रखना, जैसे स्ट्रिंग है हमारा क्या है, प्री डिफाइंड क्लास है। जितने भी प्री डिफाइंड क्लास है उसका पहला लेटर जो है वो स्मॉल नहीं कैपिटल होता है। यहाँ मैंने गलती की है, यहाँ पर एस होगा कैपिटल, ठीक है। हम लोग ऐसे करके लिखेंगे। अगर आपने यहाँ पे कुछ गलती की होगी तो आप जब कंपाइल करोगे तो आपको यहाँ पे जे वी एम बता देगा, bluej बता देगा आपको कि यहाँ पे कुछ मिस्टेक है, ठीक है। हमारा जो जितने भी प्री डिफाइंड हमारे जो क्लास होते हैं उसका पहला लेटर हमेशा कैपिटल ही होता है।
ठीक है, ये प्री डिफाइंड का फंडा होता है प्री डिफाइंड क्लासेस का। तो हमारा स्ट्रिंग जो है वो प्री डिफाइंड क्लास है और ए आर जी एस क्या है, तो हमारा A R G S argument है। ठीक है, आर्ग्यूमेंट है, तो हमारा ये स्ट्रिंग टाइप का, तो ये हमारा जो आर्ग्यूमेंट है ये स्ट्रिंग टाइप का एरे है। ठीक है, ये हमारा स्ट्रिंग टाइप का एरे है, इसलिए हम लोग यहाँ पे स्ट्रिंग लिखे हैं। फिर हम लोग यहाँ पे ए आर जी एस लिखे हैं शॉर्ट में, जो होता है आपका आर्ग्यूमेंट। और ये हमारा जावा का कमांड लाइन होता है। तो ये होता है हमारा पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन। ठीक है, आगे देखते हैं अब क्या है। तो आपको इसमें कोई भी कंफ्यूजन आई होप नहीं हो रही होगी। अगर को-, कोई भी आपको दिक्कत है कमेंट कीजिए। और फिर हम लोग नीचे अब देखते हैं यहाँ पे system dot out dot print L N, और फिर यहाँ पे मेरा नाम लिखा है और फिर लास्ट में आ, यहाँ पे सेमी कॉलन है। देखते ही ये क्या है। तो पहला है आपका सिस्टम। सिस्टम क्या है? सिस्टम हमारा प्री डिफाइंड क्लास है, और जैसा कि मैंने अभी बताया स्ट्रिंग हमारा प्री डिफाइंड क्लास था, जिसके चलते इसका जो पहला लेटर जो है कैपिटल रहेगा हमेशा। तो इस तरह आप यहाँ भी देख सकते हो कि सिस्टम मैंने लिखा है, इसका पहला लेटर जो है कैपिटल है। स्मॉल करोगे और कंपाइल करोगे तो यहाँ पे एरर दे देगा। ठीक है, तो हमेशा प्री डिफाइंड क्लास का पहला लेटर हमेशा कैपिटल रहता है, इसे ध्यान रखना। और हमारा जो सिस्टम है, ये प्री डिफाइंड क्लास जो हमारा सिस्टम जो है ये किसके अंदर स्टोर रहता है, ये हमारा जावा डॉट लैंग करके एक पैकेज होता है जिसके अंदर हमारा ये सिस्टम जो है रहता है। ठीक ना, वहीं से ये जावा डॉट लैंग वाले जो पैकेज है वहाँ से ही इसको कॉल किया जाता है, तो यहाँ पे इसका काम होता है। ठीक है, उसके बाद फिर डॉट है यहाँ पे, फिर बगल में क्या है, आउट। ठीक है, ये आउट क्या होता है, आउट का बेसिकली मतलब होता है आउटपुट, जिसको हम लोग यहाँ पे शॉर्ट करके लिखते हैं आउट। ठीक है, ये हमारा आउट क्या होता है, स्टैटिक वेरिएबल होता है। ठीक है, और स्टैटिक वेरिएबल किसका होता है, तो प्रिंट स्ट्रीम क्लास का ये स्टैटिक वेरिएबल होता है ये। ठीक है, इसमें कंफ्यूजन मत होना, प्रिंट स्ट्रीम क्लास का ये स्टैटिक वेरिएबल होता है। ठीक है, और ये प्रिंट स्ट्रीम क्लास किसका होता है, तो ये सिस्टम का होता है। ठीक है, ये सिस्टम का प्रिंट स्ट्रीम क्लास होता है। ठीक है, ये दोनों मिलकर काम, मिलकर काम करते हैं। फिर आपका यहाँ पे आता है प्रिंट एल एन। ठीक है, प्रिंट एल एन क्या है, ये भी हमारा जो है प्रिंट स्ट्रीम क्लास का होता है। ठीक है, अब यहाँ पे भी प्रिंट एल एन के कुछ वैरायटी होते हैं, जैसे प्रिंट एल एन यहाँ पे मैंने लिखा है तो यहाँ पे प्रिंट भी होता है। ठीक है, एल एन मिटा दूँ, अगर यहाँ पे सिर्फ मैं, यहाँ पे सिर्फ मैं प्रिंट छोड़ दूँ तो भी ये सही है, क्योंकि प्रिंट करके भी एक कमांड होता है। ठीक है, और प्रिंट एफ करके भी कमांड होता है, ऐसे करके प्रिंट एफ करके भी कमांड होता है। सी, सी और सी प्लस प्लस जिस, जिन बच्चों ने किया होगा उनको पता होगा प्रिंट एफ वहाँ पे यूज़ होता है।
तो जिन बच्चों ने सी और C plus plus programming language जिसने किया होगा, तो जिन्होंने programming की होगी सी और सी प्लस प्लस में, उनको पता होगा वो प्रिंट एफ का यूज़ करते हैं, ठीक ना। जावा में भी इसका यूज़ होता है, लेकिन इसका कुछ डिफरेंट यूज़ होता है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो प्रिंट एल एन हमने यहाँ पे लिखा था, यहाँ पे प्रिंट एल एन ही हम लोग लिखेंगे। अब हम लोग क्वेश्चन पे वापस चलते हैं जो हम लोग कर रहे थे यहाँ पर। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा था design a program to display, design a program in Java to display the following information on the output screen. ये हम ले, ये हम लोगों को डिस्प्ले करना है। तो यहाँ पे फटाफट बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग इसको एग्जीक्यूट करेंगे। अब यहाँ पे नेम हम लोग दे देंगे इसका अभिषेक, ठीक है। फिर क्या लिखना है हमें, क्लास, क्लास हम लोग क्या देंगे, क्लास 9, ठीक है। बिल्कुल इजी है। यहाँ पे कॉपी पेस्ट आप इस तरह कर दीजिए 5 बार, ठीक है। यहाँ पे एक और, एक और, ये हो गया 5 बार, ठीक है। लिखने की ज़रूरत नहीं, कॉपी पेस्ट कर दो सीधा, सेम रहेगा सब कुछ बिल्कुल। और फिर हमने यहाँ पे इसको इरेज किया। अब क्या है, क्लास के बाद, क्लास के बाद अब हमें यहाँ लिखना है रोल नंबर। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, रोल नंबर लिख देंगे, ठीक है। रोल नंबर हम लोग क्या दे देंगे, रोल नंबर 1 दे देते हैं। फिर हमारा क्या सब्जेक्ट है, यहाँ पे आप देख सकते हो रोल नंबर के नीचे यहाँ पे सब्जेक्ट है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे सब्जेक्ट लिख लेंगे अपना सब्जेक्ट। यहाँ पे आप कुछ भी दे सकते हो, हम लोग यहाँ पे computer application लिखेंगे, आपका जो मर्जी आप कुछ भी लिख सकते हो, आप programming कर रहे हो, आप मालिक हो। computer application, ठीक है, ये हमारा सब्जेक्ट हो गया। अब लास्ट में हमारा स्कूल रह जाता है, ठीक है, लास्ट में हमारा स्कूल रह जाता है। तो हम लोग यहाँ आप स्कूल लिख देंगे लास्ट, बिल्कुल S C H double O L, ठीक है, स्कूल हो गया हमारा। स्कूल का नाम क्या हम लोग यहाँ Genius Classes लिख देंगे, हमारे जो चैनल का नाम है Genius Classes, ठीक है। एकदम मज़ेदार लग रहा है, बढ़िया बहुत, ठीक है। ये हमारा स्कूल का नाम हो गया। अब हमें क्या करना है, जैसा कि मैंने बताया था दरवाज़ा खोला है तो बंद भी करना पड़ेगा, तो हमने यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस को ओपन किया था, क्लोज भी करना पड़ेगा, ठीक है। थोड़ी सी मेहनत यहाँ पे और ये क्लोज हो गया। कंपाइल करके अब यहाँ पे हम लोग चेक करेंगे। कंपाइल हम लोग इसलिए यूज़ करते हैं चेक करने के लिए कि कोई एरर तो नहीं है प्रोग्राम में हमारे।
दिखा रहा है class compile no syntax error. अब जैसा मैंने बताया था प्री डिफाइंड क्लास का पहला लेटर हमेशा कैपिटल होता है। मान लो हमने यहाँ पे स्मॉल लिखा था, ठीक है, मिस्टेक हो गई, चलो बाई मिस्टेक वहाँ पे मिस हो गया, मैंने स्मॉल लिख दिया। अब कंपाइल करते हैं, देख रहे हो यहाँ पे लिख दिया found in class, error found in class, ठीक है, एरर आ गया। अब देखो यहाँ पे बिल्कुल bluej में यही है एडवांटेज है, यहाँ पे देखो बता देता है कि कहाँ एरर है। देखो इस इस सेक्शन में यहाँ पे इस जगह पे आपको एरर दिखा रहा है, ठीक है। यहाँ पे आपको देखो नीचे रेड अंडरलाइन भी हो गया, यहाँ पे एरर है। क्या एरर है? तो ये कैपिटल नहीं है, यहाँ पे इस तरह कैपिटल कर दो। अब कंपाइल करो, प्री डिफाइंड क्लास है, पहला लेटर हम हमेशा कैपिटल होता है, तो नो सिंटैक्स एरर, बिल्कुल सही, ठीक है, मज़ा आ गया। अब यहाँ पे हम लोग इसे कट करेंगे, अब रन करेंगे, एग्जीक्यूट करेंगे प्रोग्राम को, देखते हैं अब क्या होता है, ठीक है। यहाँ सब कुछ आपको समझ में आ गया। क्लास हमने क्रिएट कर दिया, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, ये सब मैंने बता दिया। System dot out dot print L N हम लोग यूज़ करते हैं प्रिंट करने के लिए। प्रिंट और प्रिंट एल एन में क्या, यहाँ पे देखो मैंने गलती करके रखी है, यहाँ पे एल एन यहाँ पे देना पड़ेगा सब में, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि स्पेस आ, ना आए। यहाँ पे प्रिंट एल एन लिख देंगे, ठीक है, सब कुछ हो गया। और यहाँ पे एक बार कंपाइल करके देख लेंगे, कोई एरर नहीं। इसे बंद करो। अब प्रोग्राम को एग्जीक्यूट किया जाए। यहाँ पे bluej हमारा ओपन है, स्टूडेंट में जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, void main string A R G S जो लिखा है इसको क्लिक करेंगे, ओके पे प्रेस प्रेस करेंगे तो हमारा इस तरह खुल के आ जाएगा। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे सक्सेसफुली जो है प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर दिया है और हमारा जो ये रिजल्ट है आपके सामने स्क्रीन पे आपका नज़र आ रहा है, ठीक है। हमें बोला गया था नेम यहाँ पे प्रिंट करना है, है ना, नेम था, इसको मैं ऐसे साइड कर देता हूँ। नेम बोला गया था, नेम प्रिंट हो गया। क्लास बोला गया था, क्लास बोला गया था, क्लास प्रिंट हो गया। रोल नंबर प्रिंट हो गया, सब्जेक्ट प्रिंट हो गया और स्कूल जो जैसा कहा था, कहा गया था क्वेश्चन में वैसा हमने करके यहाँ पे प्रिंट कर दिया। तो इसमें आपको टेन आउट ऑफ टेन मिल जाएंगे नंबर, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। इस तरह हम लोग करते हैं programming bluej में। आपको फिर से इसमें कुछ छेड़ छेड़खानी करनी है, एडिट कुछ करना है तो यहाँ पे ओपन एडिटर में जाके आप यहाँ पर छेड़खानी खुद से कर सकते हो। अब देखते हैं दूसरा क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू क्या है? You want to display your biodata on the output screen, write a program in Java to perform the task in the given format. Given format में आपको क्या करना है, बायोडेटा जो है वो डिस्प्ले करना है आपको आउटपुट स्क्रीन पे जावा की मदद से, ठीक है। bluej में ही हमें करना है। अब यहाँ पे क्या है, नेम है, फादर्स नेम है, डेट ऑफ बर्थ है, ब्लड ग्रुप है, आधार कार्ड नंबर है और स्टेट है। हो क्या रहा है, सेम चीज़ जो हमने यहाँ पे किया वही फंडा यहाँ पर भी है, बिल्कुल सब कुछ सेम टू सेम करना है। Name, class, roll number, subject और स्कूल था यहाँ पे, और यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस है, फादर्स नेम है, डेट ऑफ बर्थ है, ब्लड ग्रुप है और ये सब है।
जैसा कि हमने यहाँ पे जो लिखा था सब कुछ सेम टू सेम रहेगा, ठीक है। सिर्फ यहाँ पे आपको क्या करना है, जैसे ये वाला मिटा कर आपको क्या कर देना है, यहाँ पे आ, क्या लिखा है, फादर्स नेम, तो यहाँ पे अपने फादर का नेम तुम दे देना, ठीक है। आपको जो भी एक्स वाई जेड कुछ भी आपको फादर का ना आ, नेम देना आप यहाँ पे दे देना। फिर है आपका डेट ऑफ बर्थ, तो यहाँ पे आप डबल कोट को ध्यान में रखना, डबल कोट को इरेज नहीं करना, डबल कोट के अंदर लिखा जाता है प्रिंट का जो हमें करना है, ठीक है। अपना डेट ऑफ बर्थ जो है यहाँ पे जो लिखना है आप यहाँ पे अपने से लिख लेना। ये आपका होमवर्क है, आप ये प्रोग्राम खुद से करो, ठीक ना। bluej में करके देखो, जो मैंने समझाया अभी यहाँ पे सेम फंडा है, सब कुछ बिल्कुल सेम टू सेम है, यही करना है आपको। ये खुद से करके देखो, ये आपका होमवर्क है। अपने कंप्यूटर, अपने पर्सनल कंप्यूटर में, अपने लैपटॉप में इसे करके देखो, एग्जीक्यूट करके देखो, कंपाइल करके देखो, कहीं एरर तो नहीं है, करके देखो और आपको आ, समझ में आएगा, इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो जो भी बच्चे आ, क्लास एट से क्लास नाइन में आए हैं और अभी programming सीख रहे हैं, जावा बिल्कुल उनके लिए नया नया है, आप प्लीज़ इसे एज अ होमवर्क देख लो इस क्वेश्चन को और करके देखो खुद से, एग्जीक्यूट करो प्रोग्राम को, मज़ा आने वाला आपको, बहुत ही एकदम इंटरेस्टिंग है। कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है, जैसा कि आपने देखा क्लास से लेके लास्ट तक मैंने जो भी था सब कुछ बता दिया कैसे होता है। तो सेम टू सेम आप करके देखो, सिर्फ यहाँ पे चेंज हो जाएगा और करके देखो, मज़ा आएगा आपको। तो ठीक है, तो ये था हमारा Introduction to java का जो programming है, वो हमने दो क्वेश्चन था, वो उसमें से एक क्वेश्चन किया, दूसरा क्वेश्चन भी बिल्कुल सेम टू सेम है, जो आपका होमवर्क है वो आप करोगे, ठीक है। तो इस वीडियो को मैं अब यहीं पे एंड करूँगा। अब मेरा जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें हम लोग चैप्टर थ्री का जो programming है वो करेंगे, ठीक है, बिल्कुल ही मज़ा आएगा। और, और इस वीडियो को एंड करने से पहले अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और कहीं भी कुछ भी प्रॉब्लम अगर आपको आ रही है प्रोग्राम में, इस प्रोग्राम में अगर आपको कहीं भी कुछ भी डाउट है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए, मैं फटाक से आपको उसका डाउट को, आपका जो है डाउट को क्लियर करूँगा। और आपको डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, आप टेलीग्राम ओपन करो, ग्रुप ज्वाइन करो, अगर आपने नहीं किया है तो वहाँ पे भी आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हो, मैं फट से वहाँ पे आपको आंसर दे, वहाँ पे फट से मैं आपके डाउट को क्लियर कर दूँगा, आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो, ठीक है। आप वहाँ पे मुझसे कभी भी पूछ सकते हो, मैं अवेलेबल रहता हूँ वहाँ पे, ठीक है। और अगर आपको computer application की और भी जो मैंने वीडियोस बनाए उसको देखना तो आप मेरे वेबसाइट को विजिट कर सकते हो, W W W dot genius classes dot net dot in. इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, हमारे, हमारे वेबसाइट को विजिट करो, वहाँ पे आप सब्जेक्ट में जाना तो आपको computer application मिल जाएगा, क्लास नाइन का, क्लास टेन का, आपको उसमें से जो भी सब्जेक्ट देखना है देख लो। क्लास टेन का भी मैंने कोई भी वीडियो डाला नहीं है तो अभी आपको वहाँ पे नहीं दिखेगा, लेकिन मैं जैसे ही डालूंगा मैं वहाँ पे अपडेट कर दूंगा। तो क्लास नाइन का आपको मिल जाएगा, जो चैप्टर्स मैंने अभी तक पढ़ा दिए है उसका आपको वहाँ पे मिल जाएगा, तो आप वहाँ से अपना देख लेना।
और ठीक है, वीडियो को मैं एंड करता हूँ, सब्सक्राइब कर देना हमारे चैनल को। मिलते हैं दूसरे वीडियो में। ठीक है स्टूडेंट्स, बाय बाय।